आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Times Of Rajasthan पर। आज हम आपको जोधपुर रियासत का इतिहास और जोधपुर के शासकों की संपूर्ण जानकारी देंगे। जोधपुर की स्थापना राव जोधा ने एक हज़ार चार सौ उनसठ में की थी और यह भूतपूर्व जोधपुर रियासत की राजधानी थी। मंडोर से हटाकर नई राजधानी यहाँ बसाई गई थी। नई राजधानी को सुरक्षित रखने के लिए चिड़ियाटुंड पहाड़ी पर एक दुर्ग भी बनाया गया था, जो आज भी जोधपुर के किले के नाम से प्रसिद्ध है। जोधपुर पर एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ में मुगलों का अधिकार हो गया। जोधपुर राज्य के राव चंद्रसेन ने एक हज़ार पाँच सौ सत्तर में अकबर से भेंट की, लेकिन अकबर ने उसके प्रतिद्वंद्वी भाई मोटा राजा उदय सिंह को जोधपुर राज्य का अधीन शासक मान लिया। चंद्रसेन निराश लौट गया और जीवन पर्यंत विरोध करता रहा। मुगल बादशाह अकबर के आक्रमण के बाद इसने मुगलों का प्रभुत्व स्वीकार कर लिया। एक हज़ार छह सौ उनासी में मुगल बादशाह औरंगजेब ने मारवाड़ पर हमला करके इसे लूटा और यहाँ के निवासियों को इस्लाम धर्म स्वीकार करने को मजबूर किया। लेकिन जोधपुर, जयपुर और उदयपुर की रियासतों ने गठबंधन बनाकर मुसलमानों के नियंत्रण को रोके रखा। इसके बाद जयपुर और जोधपुर के राजकुमारों को उदयपुर परिवार के साथ वैवाहिक संबंध करने का अधिकार, जो मुगलों के साथ मित्रता के कारण समाप्त हो गया था, इस शर्त पर फिर से प्राप्त हो गया कि उदयपुर की राजकुमारियों से उत्पन्न बच्चे पहले उत्तराधिकारी होंगे। लेकिन इस शर्त से उत्पन्न झगड़ों के कारण अंततः यहाँ मराठों का प्रभुत्व कायम हो गया। औरंगजेब के समय जोधपुर का शासक जसवंत सिंह की मृत्यु के पश्चात औरंगजेब और जोधपुर राज्य के मध्य लंबे समय तक संघर्ष चलता रहा। यह संघर्ष जोधपुर की गद्दी पर अजीत सिंह, जसवंत सिंह के पुत्र के अधिकार को लेकर हुआ। संघर्ष का अंत औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात मुगल सम्राट फर्रुख शिखर के समय ही हो सका। एक हज़ार आठ सौ अठारह में जोधपुर ब्रिटिश सत्ता के अंतर्गत आ गया। उन्नीस सौ उनचास में यह राजस्थान राज्य में शामिल हो गया। तो आइए भाइयों, अब आपको जोधपुर के राठौड़ राजवंश के प्रत्येक शासक के बारे में विस्तार से बताते हैं। राव सिंहा राठौड़ राजवंश के संस्थापक राव आस्थान जी, राव धूड जी, राव रायपाल जी, राव कनपाल जी, राव जालनसी जी, राव छाड़ा जी, राव तीड़ा जी, राव सलखा जी, राव वीरम जी, राव चुंडा जी। मंडोर पर राठौड़ राज्य की स्थापना। राव रिडमल जी, राव काना जी, राव सत्ता जी, राव जोधा जी। जोधपुर के संस्थापक, जिन्होंने एक हज़ार चार में चिड़िया टुंड पहाड़ी पर मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया। जोधा के पुत्र राव बीका ने बीकानेर में राठौड़ वंश की नींव डाली और बीकानेर राज्य की स्थापना की। राव सातल जी अफगान हमलावरों से 140 औरतों को बचाते समय राव सातल जी घायल हो गए थे, जिससे उनकी मृत्यु हो गई। राव सुजा जी, राव गंगा जी भारत के सुल्तानों के विरुद्ध हुए राणा सांगा के आक्रमणों में उनका सहयोग दिया। राव मालदेव जी 5 जून 1531 को राव मालदेव जब जोधपुर की गद्दी पर बैठे, तब दिल्ली में हुमायूं का शासन था। मालदेव का विवाह जैसलमेर के शासक लूणकरण की पुत्री उमा देवी से हुआ, जिसे इतिहास में रूठी रानी के नाम से जाना जाता है। मालदेव ने जेतसी को हराकर बीकानेर पर 1541 में अधिकार किया। गिरी सुमेल नामक स्थान पर मालदेव और शेरशाह सूरी के बीच भयंकर युद्ध हुआ, जिसमें शेरशाह सूरी छल कपट से विजयी हुआ। इतिहास में ये युद्ध गिरी सुमेल युद्ध के नाम से प्रसिद्ध है। इस युद्ध में मालदेव के वीर सेना नायक जेटा और कुंपा वीर गति को प्राप्त हुए। राव चंद्रसेन मालदेव की मृत्यु के बाद जब उनका पुत्र चंद्रसेन राजगद्दी पर बैठा तो मालदेव का ज्येष्ठ पुत्र उदय सिंह नाराज होकर अकबर के पास चला गया। अकबर ने हुसैन कुली के नेतृत्व में शाही सेना भेजकर जोधपुर पर अधिकार कर लिया और चंद्रसेन भादरा जून चला गया। अकबर ने 1570 में नागौर में नागौर दरबार आयोजित किया, जिसमें जैसलमेर नरेश रावल हराय, बीकानेर नरेश राव कल्याणमल एवं उनके पुत्र राय सिंह एवं चंद्रसेन के भाई उदय सिंह ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। राय सिंह को जोधपुर के शासन का भार दिया गया। राव चंद्रसेन मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं करते हुए अंतिम समय तक संघर्ष करता रहा। इस कारण उन्हें मारवाड़ का महाराणा प्रताप एवं मारवाड़ का भुलामट का शासक कहते हैं। राव राय सिंह जी मोटा राजा उदय सिंह जी राव मालदेव के पुत्र एवं चंद्रसेन के बड़े भ्राता उदय सिंह 4 अगस्त पंद्रह सौ तिरासी में जोधपुर के शासक बने। उदय सिंह मारवाड़ के प्रथम शासक थे, जिन्होंने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर अपनी पुत्री मानबाई जगत गुंसाई का विवाह शहजादे सलीम जहांगीर से किया। उदय सिंह की मृत्यु एक हजार पाँच सौ पचानवे में लाहौर में हुई। सवाई राजा सुरसिंह जी उदय सिंह के पुत्र सुरसिंह ने एक हजार पाँच सौ पचानवे में जोधपुर का शासन संभाला। अकबर ने इन्हें सवाई राजा की उपाधि दी थी। महाराजा गज सिंह जी सुरसिंह के पुत्र गज सिंह 8 अक्टूबर 1619 में जोधपुर के शासक बने। जहांगीर ने उन्हें दलमंथन की उपाधि दी थी एवं इनके घोड़ों को शाही दाग से मुक्त किया। महाराज जसवंत सिंह जी प्रथम गज सिंह के पुत्र जसवंत सिंह का एक हजार छह में आगरा में राजतिलक किया गया। शाहजहां ने इन्हें महाराजा की उपाधि दी। शाहजहां के पुत्रों के उत्तराधिकारी संघर्ष में जसवंत सिंह ने दारा शिकोह के पक्ष में उज्जैन में धर्मत के युद्ध में शाही सेना का नेतृत्व किया, जिसमें औरंगजेब विजयी रहा। पुनः दोहराई के युद्ध में औरंगजेब ने दारा शिकोह को परास्त किया। औरंगजेब ने जसवंत सिंह को सर्वप्रथम दक्षिण अभियान तत्पश्चात काबुल अभियान पर भेजा, जहां उनकी मृत्यु हो गई। जसवंत सिंह की मृत्यु पर औरंगजेब ने कहा था कि आज कुफ्र का दरवाजा टूट गया। महाराजा अजीत सिंह जी। जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद उसकी गर्भवती रानी ने राजकुमार अजीत सिंह को जन्म दिया। औरंगजेब ने उन्हें दिल्ली बुलाया। औरंगजेब इनकी हत्या करना चाहता था, लेकिन दुर्गा दास ने अन्य सरदारों के साथ राजकुमार को सुरक्षित निकालकर कालंद्री सिरोही में इनकी परवरिश की तथा अजीत सिंह को जोधपुर की गद्दी पर बिठाया। अजीत सिंह ने बहकावे में आकर दुर्गा दास को राज्य से निष्कासित कर दिया। तब वे मेवाड़ चले गए। बाद में दुर्गा दास की मृत्यु उज्जैन में हुई, जहां उनकी समाधि क्षिप्रा नदी के तट पर बनी हुई है। महाराजा अजीत सिंह की हत्या उनके पुत्र बख्श सिंह ने 23 जून 1724 में कर दी। महाराजा अभय सिंह जी अजीत सिंह के उत्तराधिकारी अभय सिंह हुए, जिनके शासनकाल में खेजड़ली गांव में अमृता देवी के नेतृत्व में वृक्षों की रक्षा हेतु तीन सौ तिरसठ लोगों ने बलिदान दिया। महाराजा राम सिंह जी, महाराजा बखत सिंह जी, महाराजा विजय सिंह जी, महाराजा भीम सिंह जी, महाराजा मान सिंह। जोधपुर के सिंहासन पर उत्तराधिकारी संघर्ष के पश्चात भीम सिंह को पदच्युत करके महाराजा मानसिंह ने कब्जा जमाया। अपने संघर्ष काल में जालोर दुर्ग में मारवाड़ की सेना से घिरे मानसिंह को नाथ संप्रदाय के आयस देवनाथ ने जोधपुर के शासक बनने की भविष्यवाणी कर आशीर्वाद दिया। मानसिंह ने अपने जीवन काल में ही 1817 में अपने पुत्र चतर सिंह को गद्दी सौंप दी थी, लेकिन शीघ्र ही छतर सिंह की मृत्यु हो गई। तत्पश्चात महाराजा मानसिंह ने 6 जनवरी 1818 को ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि कर ली। महाराजा तख्त सिंह जी, महाराजा जसवंत सिंह जी द्वितीय, Maharaja Sardar Singh ji, British Indian army में colonel, Maharaja Sumer Singh ji, British Indian army में colonel, Maharaja Umaid Singh ji, British Indian army में लेफ्टिनेंट जनरल, महाराजा हनवंत सिंह जी। मारवाड़ के शासक महाराजा गज सिंह जी द्वितीय। वर्तमान में अभी जोधाने के राजा यही है। भाइयों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर भाइयों जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और पेज को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें ताकि आपको चैनल की हर नई अपडेट्स मिलती रहे।